आज हमारे पास realme GT series का नया स्मार्टफोन GT6 आ चुका है। वैसे दिखने में ये एकदम GT 60 जैसा ही दिखता है, लेकिन अब ये ग्लास बैक के साथ आता है। फ्रंट में भी कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 की प्रोटेक्शन है, तो ये पकड़ने में काफी प्रीमियम सा फील होता है। आज इस वीडियो में इस फोन के 40 से ज्यादा features बताऊंगा, साथ में एक full review भी दूंगा। तो अगर आप इस फोन में इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा और मुझे बताइएगा नीचे कमेंट्स में कि आपको कौन सा फीचर सबसे ज्यादा अच्छा लगा। सबसे पहले इसके डिस्प्ले और डिस्प्ले features के बारे में बताता हूं। इस फोन का डिस्प्ले बहुत ही ज्यादा बढ़िया क्वालिटी का है। 1.5 के रेजोल्यूशन का कर्व्ड एमोलेड डिस्प्ले है, 6000 निट्स की पीक ब्राइटनेस है, डॉल्बी विजन को भी सपोर्ट करता है और ये एक 120 हर्ट्ज का LTPO display है, जिसका मतलब है कि 1 हर्ट्ज से लेके 120 हर्ट्ज तक स्विच कर सकता है, ताकि आपकी बैटरी भी काफी ज्यादा सेव होती रहे। और लो ब्राइटनेस पर आपको 2160 हर्ट्ज का PWM dimming भी मिल जाता है, ताकि आपकी आंखों पर ज्यादा असर नहीं पड़े। इस फोन में ब्राइटनेस को आप वैसे काफी अच्छे से कंट्रोल कर सकते हैं, जिसके अगर आपको मैक्सिमम ब्राइटनेस भी थोड़ा कम लग रहा है तो यहाँ से आप एक्स्ट्रा ब्राइटनेस एनेबल कर सकते हैं ताकि मैक्सिमम से भी ऊपर आप जा सके। और अगर आप ऑटो ब्राइटनेस यूज कर रहे हैं तो आपके पास लोएस्ट अलाउड ब्राइटनेस का भी एक ऑप्शन है, मतलब रात के टाइम जब ब्राइटनेस बहुत कम होती है तो कितना कम आप उसको मिनिमम करना चाहते हैं वो भी आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और आपकी आंखों को सेफ रखने के लिए यहाँ पर आपको AI आई कंफर्ट का ऑप्शन भी दिया गया है, जिसको अगर आप एनेबल करते हैं तो फोन बेसिकली धीरे-धीरे फोन के कलर्स को थोड़ा येलोइश करता रहेगा या ब्राइटनेस को कम करता रहेगा, ताकि आपकी आंखों के ऊपर अगेन से ज्यादा असर नहीं पड़े। इस फोन में बहुत बढ़िया AODs भी आपको दिए गए हैं। सेटिंग्स में वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर ही आपको मिलेगा। बाय डिफॉल्ट हालांकि ये डिसेबल है तो इसको यहाँ से इनेबल कर दीजिए। यहाँ पर आपके पास बिट इमोजी, कैनवास, ओ इमोजीज और नीचे आपके पास देखेंगे तो बहुत सारे ऑप्शंस आपको दिए गए हैं। इस फोन में कर्व डिस्प्ले दिया गया है तो एज लाइटिंग का ऑप्शन भी बहुत ही बढ़िया लगता है। वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर ही आपको मिल जाएगा। तीन डिफरेंट तरीके के कलर्स हैं। बेसिकली फोन अगर आपका उल्टा भी रखा है तो साइड में ये लाइटिंग दिखता है जब भी कोई नोटिफिकेशन वगैरह आता है। और यहाँ पर ही आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन का ऑप्शन भी मिल जाएगा, क्योंकि इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है तो यहाँ पर बहुत डिफरेंट तरीके के एनिमेशन आपको दिए गए हैं। इस फोन की बाकी सब चीजों के बारे में भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले आपको टॉप के 10 features बताता हूं। कुछ AI features भी हैं, उन features को आप जरूर से इस फोन में यूज कीजिएगा। पहला AI feature आपको बताता हूं, AI स्मार्ट लूप का। सेटिंग्स में Special Features के अंदर आपको AI असिस्टेंट का ऑप्शन मिलेगा। यहां पर इन दोनों ऑप्शंस को आपको एनेबल कर देना है। इसके बाद अगर आप किसी भी स्क्रीन पे दो फिंगर से इस तरीके से टैप करते हैं तो फोन पूरी स्क्रीन को स्कैन करेगा। जो भी इसमें शेयर किया जा सकता है टेक्स्ट या इमेजेस, वो इस तरीके से आपको मिलेंगी। और किसी भी चीज को अगर आप शेयर करते हैं तो इस तरीके का आपको एक स्मार्ट लूप देखने के लिए मिलता है। बेसिकली सारी ऐप्स आपको यहाँ पर मिल जाएंगी जिस भी ऐप में आपको शेयर करना है, और बहुत ही आसानी से और जल्दी से आप इसकी मदद से शेयर कर पाते हैं। एक और AI वाला जबरदस्त फीचर आपको AI इरेजर का मिलता है। अगर आपने कोई भी फोटो कैप्चर किया है, एडिट सेक्शन में अगर आप AI इरेजर के अंदर जाएंगे तो यहाँ पर आप किसी भी ऑब्जेक्ट को इस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं या किसी पीपल को आपको रिमूव करना है और फोन एआई की मदद से उसको आपकी फोटो में से गायब कर देगा। ये बहुत ही अच्छे से काम करता है। वैसे गैलरी में आप किसी भी फोटो को अगर आप ओपन करते हैं तो सब्जेक्ट को इस तरीके से लॉन्ग टैप करके उसका एक कटआउट भी बना सकते हैं और इस कटआउट को अगर आपको शेयर करना है या सेव करना है, कॉपी करना है, वो सब भी कर सकते हैं। इस फोन में आपको एक बहुत यूजफुल स्मार्ट साइड बार भी मिलता है, वो भी बाय डिफॉल्ट डिसेबल है। तो सेटिंग्स में Special Features के अंदर आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलेगा, इसको एनेबल कर दीजिए। इसके अंदर आपको रिसेंट फाइल्स और फाइल डॉक जैसे ऑप्शंस मिल जाते हैं। रिसेंट फाइल्स में जो भी आपकी रिसेंट इमेजेस या डॉक्यूमेंट्स हैं वो सब आपको यहाँ पर मिल जाएंगी, या फिर फाइल डॉक में आप किसी भी अपनी फाइल को या इमेज को इस तरीके से सेव करके रख सकते हैं। ये फोन गेमिंग के लिए भी बहुत तगड़ा है और गेमिंग के लिए भी आपको कुछ डेडिकेटेड features दिए गए हैं। अगर आप Special Features के अंदर जाएंगे तो आपको डेडिकेटेड रैम फॉर गेम्स का एक ऑप्शन मिलता है। इसको अगर आप एनेबल करेंगे तो कुछ रैम जो है जब आप गेम प्ले करते हैं तो सिर्फ गेम के लिए यूज होगा, ताकि आपको गेम में अच्छा एक्सपीरियंस मिले और बैकग्राउंड एक्टिविटीज को ज्यादा रैम अलाउड ना हो। गेमिंग एक्सपीरियंस को बढ़िया करने के लिए एक और बढ़िया फीचर आपको गेमिंग असिस्टेंट के अंदर मिलेगा, जो कि है गीक पावर ट्यूनिंग का। बेसिकली आप अपने सीपीयू और जीपीयू को ओवरक्लॉक कर सकते हैं। यहाँ पर आपको सारे डिफरेंट ऑप्शंस दिए गए हैं। इस फोन को आप वैसे बिना टच किए भी यूज कर सकते हैं। सेटिंग्स में Special Features के अंदर स्मार्ट सेंसिंग के अंदर आपको एयर जेस्चर्स का ऑप्शन मिल जाता है। आप अपनी सिर्फ फिंगर की मदद से पूरा नेविगेट कर सकते हैं, एक कर्सर जैसा आपको ऑप्शन मिल जाएगा। और इवन ऐप्स के अंदर आप इसको यूज कर सकते हैं, जिसके अगर आप कोई वीडियोस देख रहे हैं तो इस तरीके से आप स्क्रॉल कर पाएंगे। स्मार्ट सेंसिंग के अंदर ही एक और बढ़िया ऑप्शन आपको डबल टैप टू स्कैन का मिल जाएगा। इस ऑप्शन की मदद से आप बस अपने फोन के ऊपर डबल टैप कीजिए और बिना किसी ऐप को ओपन किए डायरेक्टली आपका फोन ही आपके लिए गूगल पे ऐप ओपन कर देगा। सेटिंग्स में अगर आप नीचे realme ऐप के अंदर जाते हैं, यहाँ पर एक बढ़िया ऑप्शन आपको डुअल मोड ऑडियो का मिलता है। अगर आपने एक वायर्ड ईयरफोन्स और एक वायरलेस ईयरफोन्स दोनों कनेक्ट किए हैं फोन के साथ, तो आप दोनों में से एक साथ आउटपुट ले सकते हैं। अगर एक टाइम पे दो लोग कोई मूवी वगैरह देखना चाहते हैं तो बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है। Realme ऐप के अंदर एक और बढ़िया ऑप्शन आपको हार्ट रेट मेजरमेंट का मिलेगा, क्योंकि इस फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है। अगर आप उसके ऊपर इस तरीके से थंब प्लेस करके रखते हैं तो फोन आपको आपका हार्ट रेट जो है वो लाइव दिखाता है यहाँ पर स्क्रीन के ऊपर। हालांकि मेडिकल रीजंस के लिए इसके ऊपर रिलाई मत कीजिएगा। इस फोन के यूआई की बात करूं तो ये फोन realme ui 5 के ऊपर बेस्ड है, जो कि Android 14 के ऊपर आता है। नया वाला realme ui 5 है, मतलब ये कंट्रोल सेंटर अगर आप देखेंगे इसमें नया लुक है। वॉल्यूम स्लाइडर भी अगर आप देखेंगे उसमें भी एक डिफरेंट सा लुक आपको मिलेगा। एक और चीज मुझे अच्छी लगी कि बहुत कम एड्स, ब्लोटवेयर्स वगैरह आपको मिलती है। प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स बहुत ही कम है इस फोन में, तो आपको बहुत क्लीन एक्सपीरियंस मिलेगा। वैसे ये जो नया कंट्रोल सेंटर है उसका इंप्लीमेंटेशन भी realme ने बहुत ही अच्छा किया है, जिसके ये जो स्लाइडर कंट्रोल है इसके ऊपर डायरेक्टली अगर आप टैप कर देंगे तो आप वॉल्यूम को म्यूट कर सकते हैं या फिर ऑटो ब्राइटनेस एनेबल डिसेबल कर सकते हैं। ऐसे ही टॉर्च के लिए भी अब आपको एक इस तरीके से ब्राइटनेस चेंज करने का ऑप्शन मिल गया है। होम स्क्रीन को कस्टमाइज करने के भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जिसके आप किसी भी फोल्डर के ऊपर लॉन्ग टैप करके उसको एनलार्ज कर सकते हैं। एक ही साथ आप 8 आइकन्स को यहाँ पर एक्सेस कर पाते हैं। आइकन्स को कस्टमाइज करने के भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, यहाँ पर आपको बहुत सारे डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाएंगे और शेप्स भी आपको दी गई हैं। अगर आप एक हाथ से फोन को यूज कर रहे हैं उस टाइम पे आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया जेस्चर आपको होम स्क्रीन सेटिंग्स में मिल जाएगा।
आइकन पुल डाउन जेस्चर का, इसको आप एनेबल कर दीजिए। उसके बाद एच से आप इस तरीके से स्वाइप कर सकते हैं और सारे के सारे आइकन्स आपके नीचे आ जाते हैं, जिसको भी आपको यूज करना है उसको इस तरीके से कर सकते हैं। बहुत सारे जेस्चर और मोशन शॉर्टकट्स का सपोर्ट भी है। सेटिंग में एडिशनल सेटिंग्स के अंदर ये ऑप्शन आपको मिल जाएंगे। इवन स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स आपको दिए गए हैं, जब आपका स्क्रीन बंद है कुछ ड्रॉ करके आप कोई ऐप ओपन कर सकते हैं, एक्शन परफॉर्म कर सकते हैं या फिर म्यूजिक को भी कंट्रोल कर सकते हैं। वैसे एक जेस्चर जो मुझे पर्सनली बहुत ही बढ़िया लगता है, सेटिंग्स में Special Features के अंदर आपको क्विक लॉन्च का ऑप्शन मिल जाता है। इसको अगर आप एनेबल करते हैं तो यहाँ पर आप पांच शॉर्टकट्स इस तरीके से सेटअप कर सकते हैं। उसके बाद जब भी आप फोन को अनलॉक करते हैं फिंगरप्रिंट सेंसर की मदद से तो आपको इसको प्रेस करके रखना है और ये सारे शॉर्टकट्स आपको यहाँ पर डायरेक्टली मिल जाएंगे। इसके डुअल स्पीकर्स की क्वालिटी मुझे अच्छी लगी। ऊपर की तरफ भी एक डेडिकेटेड स्पीकर दिया है और काफी लाउड और बढ़िया साउंड आपको मिल जाता है। साउंड आउटपुट को कस्टमाइज करने के लिए आप सेटिंग्स में साउंड एंड वाइब्रेशन में जा सकते हैं और यहाँ पर आपको नीचे साउंड इफेक्ट्स के ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसके और रियलिटी ऑडियो का ऑप्शन है जिसके अंदर आप प्रीसेट सेलेक्ट कर सकते हैं। स्पेशल ऑडियो वाले कोई हेडफोन्स अगर आपके पास हैं तो वो आप यूज कर सकते हैं और होलो ऑडियो का भी फीचर है जिसकी मदद से आप 360 डिग्री साउंड जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। एक और बढ़िया ऑप्शन साउंड एंड वाइब्रेशन में आपको ऐप स्पेसिफिक वॉल्यूम का मिल जाता है। अगर एक टाइम पे मल्टीपल साउंड्स प्ले हो रही हैं या फिर सिर्फ किसी एक ऐप की साउंड को आप कम करना चाहते हैं, मान लीजिए यूट्यूब की आवाज आपको कम करनी है, वो आप इसकी मदद से कर सकते हैं। बैटरी के मामले में भी ये फोन बढ़िया परफॉर्म करता है। 5500 एमएच की बड़ी बैटरी आपको इसमें दे रखी है। वेट की बात करूं तो लगभग 199 ग्राम्स के करीब है और साथ में 120 वोल्ट का चार्जर आपको बॉक्स के अंदर ही मिलता है, तो बहुत तेज फोन को आप चार्ज कर पाएंगे। आपके फोन की बैटरी लॉन्ग टर्म में अच्छा परफॉर्म करे उसके लिए सेटिंग्स में बैटरी के अंदर, बैटरी हेल्थ के अंदर अगर आप जाएंगे तो आपको स्मार्ट चार्जिंग का एक ऑप्शन मिल जाएगा। बेसिकली आपके फोन की बैटरी 80% तक या 90% तक तेजी से चार्ज होगी, उसके बाद धीरे धीरे चार्ज होगी ताकि लॉन्ग टर्म में आपकी बैटरी अच्छा परफॉर्म कर पाए। अब ये फोन GT series का फोन है तो परफॉर्मेंस के ऊपर खास ध्यान दिया गया है। इसमें आपको 8s Gen 3 processor मिलता है, एंटूटू स्कोर 1.5 मिलियन से भी ज्यादा ऊपर चला जाता है और फोन को लॉन्ग टाइम में अगर आप गेमिंग करते हैं तो ज्यादा कूल रखने के लिए एडवांस्ड वेपर कूलिंग सिस्टम भी दे रखा है। BGMI की बात करूं तो आप इस फोन में स्मूथ के साथ एक्सट्रीम प्लस तक खेल सकते हैं, मतलब कि 90 FPS का ऑप्शन है, साथ में HDR extreme का भी ऑप्शन है। मैंने काफी ज्यादा गेम प्ले भी किया है इस फोन के ऊपर और काफी बढ़िया FPS इसमें आपको मिल जाता है। कोई भी गेम अगर आप प्ले करते हैं तो इस तरीके का गेमिंग असिस्टेंट आपको मिल जाता है जिससे आप और ज्यादा गेमिंग एक्सपीरियंस को बेटर कर सकते हैं। इसमें आप GT मोड एनेबल कर सकते हैं। नीचे अगर आप जाएंगे तो आपके पास AI आई कंफर्ट का ऑप्शन है ताकि लॉन्ग टर्म गेमिंग कर रहे हैं तो आंखों पे ज्यादा असर नहीं हो। आप वॉइस चेंजर यूज कर सकते हैं, सिस्टम स्टैट्स एनेबल कर सकते हैं, हाइपर HDR enable करके कलर्स को बेटर कर सकते हैं और साथ में चैटिंग करना है तो इस तरीके से किसी ऐप को फ्लोटिंग विंडो में भी ओपन कर सकते हैं।
नेटवर्क और सिक्योरिटी के मामले में भी ये फोन एकदम फ्लैगशिप की तरह परफॉर्म करता है। इसमें आपको 5G NR का सपोर्ट मिल जाता है, 13 5G के बैंड्स हैं। 4G अगर आप यूज करते हैं तो 4G plus carrier aggregation का भी सपोर्ट है और सारी लेटेस्ट चीजें हैं जिसके ब्लूटूथ का वर्जन 5.4 आपको मिल जाएगा, 556 है, NFC का 360 डिग्री सपोर्ट इसमें आपको दिया गया है। एक एक्स्ट्रा चिपसेट भी आपको मिलता है स्पेशली सिक्योरिटी को बढ़ाने के लिए। साथ में UFS 4.0 की स्टोरेज के साथ LPDDR5X RAM version आपको दिया गया है। वैसे ज्यादा बढ़िया इंटरनेट स्पीड लेने के लिए सेटिंग्स में वाईफाई के अंदर, वाईफाई असिस्टेंट के अंदर आप इस डुअल चैनल नेटवर्क एक्सेलरेशन के ऑप्शन को भी इनेबल रख सकते हैं ताकि आपका वाईफाई और मोबाइल डाटा दोनों एक टाइम पे काम कर पाए। इस फोन में आपको वाईफाई टेथरिंग का भी सपोर्ट मिल जाता है, मतलब कि जब आपका वाईफाई ऑन है, अगर आप हॉटस्पॉट को ऑन करते हैं तो आपका वाईफाई बंद नहीं होता, बल्कि इस हॉटस्पॉट की मदद से आप अपने वाईफाई को आगे शेयर कर सकते हैं। सेटिंग्स में सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में अगर आप जाएंगे तो यहाँ पर नीचे आपको ऐप लॉक, हाइड ऐप्स और प्राइवेट सेव जैसे ऑप्शंस में मिल जाते हैं। किसी भी ऐप को या किसी भी फाइल को आपको हाइड करके रखना है तो आप इनको यूज कर सकते हैं। सेटिंग्स में ऐप्स के अंदर आपको ऐप क्लोनर का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर आपको एक ही ऐप के दो अकाउंट्स यूज करने हैं तो यहाँ पर सिर्फ Social Media ही नहीं, आप किसी भी ऐप का डुअल ऐप क्रिएट कर सकते हैं। एक और बढ़िया प्राइवेसी का ऑप्शन जो कि मुझे बहुत यूजफुल लगता है, सेटिंग्स में मोर सेटिंग्स के अंदर आपको स्मार्ट नोटिफिकेशन हाइडिंग का मिल जाता है। अगर आप इसको इनेबल रखते हैं तो आपकी नोटिफिकेशन सिर्फ तभी शो होंगी अगर आपका फेस फोन के सामने है। फाइनली कैमरास की बात करूं तो वहां पर भी एक बड़ा अपग्रेड आपको इस फोन में मिलता है। प्राइमरी कैमरा जो है वो 50 मेगापिक्सल का सोनी LYT 808 sensor है, OIS support के साथ आता है और ये एकदम फ्लैगशिप सेंसर है। साथ में टेलीफोटो कैमरा भी आपको 50 मेगापिक्सल का सैमसंग का JN5 sensor दिया गया है। तीसरा कैमरा यहाँ पर रियर में 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर है और फ्रंट में भी आपको 32 मेगापिक्सल का सेंसर मिलता है। बहुत सारे कैमरा सैंपल्स मैंने इस फोन से कैप्चर किए हैं, लो लाइट में भी कैप्चर किए हैं। बहुत ही ज्यादा बढ़िया कैमरा क्वालिटी मुझे इस फोन में देखने के लिए मिली। एक्चुअली इस प्राइस के हिसाब से मुझे लगता है कि इसके cameras one of the best perform कर रहे हैं। कैमरा ऐप के अंदर एक जबरदस्त ऑप्शन है। इस फोन में वीडियोस के अंदर आप H D R videos, Dolby Vision वाली वीडियोस रिकॉर्ड कर सकते हैं और इसके अंदर कलर्स वगैरह जो हैं और लाइट्स वगैरह जो हैं स्पेशली वो बहुत ही ज़्यादा मस्त दिखती हैं। इस फोन में आपको ये स्ट्रीट मोड भी दिया गया है। इसमें आप ये डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ के ऊपर जूम इन कर सकते हैं और अगर आप ये ऑटो जूम इन वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो आप किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर टैप करेंगे तो फोन ऑटोमेटिकली जूम इन करके आपको एक बढ़िया कंपोजिशन बना के दे देगा। मोर ऑप्शंस के अंदर अगर आप जाते हैं तो आपको इस फोन में डुअल व्यू वीडियो मोड का ऑप्शन भी मिल जाता है। अगर आप फ्रंट कैमरा और रियर कैमरा दोनों से एक साथ वीडियो कैप्चर करना चाहते हैं वो आप इसकी मदद से कर सकते हैं। बाकी कुछ और भी चीजें हैं जिसके बारे में हमने पूरी वीडियो में बात नहीं किया। इसके इसके फोन के बॉक्स में ही आपको एक कवर भी मिल जाता है। ये फोन के ऊपर आपको एक प्री अप्लाइड प्लास्टिक वाला स्क्रैच कार्ड दिया गया है और फोन के बॉक्स के अंदर आपको ये स्टिकर्स भी मिलते हैं। अगर आप यूवी ग्लास इंस्टॉल करवाते हैं उस टाइम पे आप इनको यूज कर सकते हैं। इस फोन में ऊपर की तरफ आपको एक आईआर ब्लास्टर भी दिया गया है और एक चीज का ध्यान रखिएगा कि कोई भी एसडी कार्ड स्लॉट नहीं है तो कितना स्टोरेज आपको परचेस करना है वो आप पहले ही ध्यान से परचेस कर लीजिएगा। बाकी अगर आपको कुछ और जानना है इस फोन के बारे में तो नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं। ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और ऐसी और वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा।